हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मै चाइनल आज हम बनाएंगे गवारफली की सबजी तो सबसे पहले तेल को गरम करना है तीन चेमज गरम किया है तेल आधी चेमज डालना है राई थोड़ा सा करीपत्ता डालना है और यहाँ पर बारिक एक प्याज काट लिया है और एक टा अब प्याज डालने के बाद अच्छी तरह से ब्राउन कलर आने तक हल्का सा भून लेना है हल्का सा ब्राउन कलर आ चुका है प्याज को अभी इसमें डालना है टमाटर यहाँ पर एक बारिक काट लिया है टमाटर को टमाटर डालने के बाद अच्छी से मिक्स करना है अब इस टमाटर को सौफ्ट होने तक भून लेना है एक दो मिनिट के लिए नमक डाल दिया है स्वादा अनुसार नमक डालने के बाद अच्छे से मिक्स करना है और टमाटर सौफ्ट होने तक भून लेना है एक दो मिनिट के लिए यह देख सकते हो टमाटर सौफ्ट हो चुका है एक दो मिनिट के लिए इसे भून लेया था हमने यह देखिए एकदम इजिली मैश हो रहा है यहां पर टमाटर एक छोटी चमच यहां पर डाला है हल्दी और तिखा मसाला डालना है देड़ चमच यहां पर तिखा मसाला डाला है मैंने मसाले डालने के बाद अच्छे से मिक्स करना है यहां पर हमने जादा मसाले यूज नहीं किया है जो घर पर अविलेबल होता है हम उसी से ही इस सबजी को बना लेते हैं लेकिन बहुत थी स्वाधिष्ट बनती है गवार फली को डाल देते हैं इस गवार फली को अच्छे से दोकर कट कर लिया है गवर फली को डालने के बाद अच्छे से मिलाना है अब इसे भी एक दो मिनट के लिए भून लेते हैं अब यहाँ पर क्रश केया हुआ मूंग फली है मूंग फली को भून कर मिक्सी में पीस लेना है मूंग फली के क्रश को डालने के बाद अच्छे से मिलाना है और एक दो मिनट के लिए भून लेते हैं देख सकते हो आप एक दो मिनट के लिए भून लिया है हमने यह देखिए भूनने के बाद इस तरह से यह दिखता है अब इसमें डालना है पानी गरम पानी का यूज किया है मैंने पानी इसमें थोड़ा सा ही डालना है इस सबजी को हम सुखी बनाने वाले हैं इसलिए पानी जादा नहीं डालेंगे थोड़ा सा ही पानी डालकर इसे हम पकाएंगे अब इससे ढखकर रख देते हैं पांच मिनट के लिए यह देख सकते हो, पांच मिनट तक पका लिया था हमने, धकर, अभी यह सबजी बन कर तयार है, गवर फली की यह सबजी बहुत ही टेस्टी बनती है, सूखी, आप इसे बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, टिफिन के लिए भी इस तरह सा, इस तरीके से बना सकते हो, देख सकते हो, आप खाने के लिए अभी तयार है, गवर फली की सबजी, बहुत ही टेस्टी बनती है, एक बार ज़रू ट्राइ करें, और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, और कम सामगरी में भी हम इसे आसानी से घर पर बना सकते हैं, इस टेस्टी सबजी को ज़रूर ट्राइ करें, वीडियो पसंद आए तो प्लीज एक लाइक करें, शेयर करें, और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ,